Hello friends, welcome back on our YouTube channel Hindi GK tricks. तो आज के इस वीडियो में हम अपनी सीरीज को आगे बढ़ाएंगे, यानी कि जो प्रमुख धातु metal की जो हमारी सीरीज चल रही थी, इस सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे पारा यानी mercury को, और जानेंगे इससे जुड़े सभी उन तथ्यों को जो भी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप उनको देख लीजिए। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहले है पारे का प्रतीक चिन्ह क्या होता है? एच जी होता है, यानी पारे को एच जी से दर्शाया जाता है। और बात करें इसकी परमाणु संख्या की तो ये होती है अस्सी, यानी कि एट्टी। पारे का मुख्य अयस्क सिनेबार होता है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, यानी पारे का जो निष्कर्षण किया जाता है वो इसके अयस्क सिनेबार से ही किया जाता है। पारा चांदी की तरह सफ़ेद और चमकीली धातु है। क्या होता है? चांदी की तरह ही सफ़ेद होता है और ये चमकीला भी होता है। पारा एक ऐसी धातु है जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में रहता है। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसी एकमात्र कौन सी धातु है जो कमरे के ताप पर या सामान्य ताप पर क्या रहती है, द्रव अवस्था में रहती है। तो पारा एक ऐसी धातु है जो नॉर्मल टेम्परेचर पर भी क्या है, ये लिक्विड फॉर्म में रहता है। पारा ऊष्मा और विद्युत का क्या होता है, सुचालक होता है, यानी पारा विद्युत और ऊष्मा दोनों का सुचालक होता है क्योंकि ये एक धातु है। यह न तो आघात भर्दीय होता है और ना ही तन्य होता है। देखिए यहाँ पर जितनी भी अभी तक मैंने आपको धातु बताई हैं वो आघात भर्दीय और तन्य दोनों होती हैं। क्यों? क्योंकि उनको पीटने पर उनकी चादर की तरह फैल जाती है और उनको तार की तरह खींचा भी जा सकता है। लेकिन ये ऐसी जो धातु है ये ना ही तो आघात भर्दीय और ना ही क्या है ये तन्य है, ना ही इसको खींचा जा सकता है ना ही इसको ताना जा सकता है। चर्बी या चीनी के साथ खूब जोर से हिलाने पर यह भूरे रंग का चूर्ण में परिणित हो जाता है, यानी कि अगर चीनी या चर्बी के साथ इसको खूब तेज़ी से हिलाया जाता है तो ये भूरे रंग के चूर्ण में चूर्ण में बदल जाता है। इस घटना को क्या कहते हैं? पारे का मृत्कीकरण कहते हैं। यानी जो घटना होती है, जो प्रोसेस होता है, ये पारे का मृत्कीकरण होता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आपके पूछा जाएगा कि पारे का मृत्कीकरण करने के लिए किसके साथ मिलाया जाता है, तो चीनी या चर्बी के साथ। चार पॉइंट एक दो केल्विन ताप पर पारे का प्रतिरोध शून्य हो जाता है, यानी पारे का प्रतिरोध कितने तापमान पर शून्य होता है? चार पॉइंट एक दो केल्विन टेम्परेचर पर। चरक संहिता में दो स्थानों पर इसे रस और रसोत्तम नाम दिया गया है। तो चरक संहिता में भी इसका जो है जिक्र हुआ है, किस नाम से? रस और रसोत्तम नाम से। पारे पर जल और क्षार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, यानी पारे पर जल और क्षार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यह धातु के साथ मिलकर अमलगम बनाता है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। यह यानी कि जो पारा होता है धातु के साथ मिलकर अमलगम बनाता है, सभी धातु के साथ, सिर्फ लोहे को छोड़कर। इसलिए इसी रीजन से क्या होता है, पारे को लोहे के पात्रों में यानी लोहे के बर्तनों में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि ये लोहे के साथ अमलगम नहीं बनाता है।
यह गंधक के साथ प्रतिक्रिया कर मर्क्यूरिक सल्फाइड बनाता है, यानी गंधक के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है? मर्क्यूरिक सल्फाइड। इसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे कि मर्क्यूरिक सल्फाइड क्या होता है। पारा अम्ल राज में घुलकर मर्क्यूरिक क्लोराइड बनाता है। इसका उपयोग थर्मामीटर, बैरोमीटर यंत्रों में क्या होता है, किया जाता है। अब देखिए क्यों, क्योंकि इसका उपयोग जो नॉर्मल टेम्परेचर मापने के लिए, यानी हमारा बुखार वगैरह मापने के लिए थर्मामीटर होते हैं, उसमें भी क्या होता है, पारे का ही इस्तेमाल किया जाता है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, पारा जैसे जैसे ताप बढ़ता है फैलता रहता है, तो फैलता रहता है तो वहाँ पे साइडों में जगह नहीं होती, तो ऊपर को बढ़ता रहता है फैलने पर। इससे हमारा टेम्परेचर पता चलता है कि कितना है। तो इसलिए थर्मामीटर, बैरोमीटर वगैरह में पारे का ही इस्तेमाल किया जाता है। चांदी और सोने के निष्कर्षण में इसका प्रयोग किया जाता है, यानी चांदी और सोने के निष्कर्षण में किसका उपयोग किया जाता है? पारे का। कास्टनर केलनर विधि द्वारा सोडियम हाइड्रोक्साइड के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। तो कास्टनर केलनर द्वारा सोडियम हाइड्रोक्साइड के निर्माण में किसका उपयोग होता है? पारे का। mercury बाष्प लैंप और सिंदूर के निर्माण में भी इसी का उपयोग किया जाता है। किसका? पारे का। यानी mercury बाष्प लैंप और सिंदूर के निर्माण में पारे का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करेंगे पारे के यौगिकों के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं मर्क्यूरिक क्लोराइड के बारे में। इसे केलोमल भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि केलोमल किसे कहा जाता है, तो मर्क्यूरिक क्लोराइड को। इसका उपयोग औषधि के रूप में तथा कोलेमल इलेक्ट्रोड बनाने में किया जाता है, यानी औषधि के रूप में और कोलेमल यानी इलेक्ट्रोड बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। अब बात करेंगे मर्क्यूरिक क्लोराइड के बारे में। इसे कोरोसिव सब्लिमेट भी कहा जाता है, यानी मर्क्यूरिक क्लोराइड को कोरोसिव सब्लिमेट कहा जाता है। यह क्या है, खतरनाक जो है, बहुत ही खतरनाक यानी भयंकर कह सकते हैं आप, विष यानी कि जहर होता है। मर्क्यूरिक क्लोराइड के विलयन में सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाने पर नेशनल यानी नेशनल अभिकर्मक बनता है। तो नेशनल अभिकर्मक बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? मर्क्यूरिक क्लोराइड का। और ये किसका यौगिक है? पारे का। यह कीटनाशक यानी जो मर्क्यूरिक क्लोराइड है, कीटनाशक के रूप में तथा सर्जिकल उपकरणों को साफ करने में काम आता है, यानी इसका उपयोग किया जाता है। अब बात करते हैं मर्क्यूरिक सल्फाइड के बारे में। इसे वर्मिलियन भी कहा जाता है, यानी मर्क्यूरिक सल्फाइड को क्या कहा जाता है? वर्मिलियन। इसका उपयोग सिंदूर के रूप में, औषधियों में मकर ध्वज के रूप में किया जाता है और जल में रंग बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है अमलगम। देखिए अमलगम मैंने आपको पहले भी बता दिया था। तो अमलगम क्या है? पारे को अन्य धातु के साथ मिलाकर धातु ही जो घोल बनता है इसे ही अमलगम कहते हैं।
और मैंने बता बता दिया था आपको पीछे कि अमलगम जो है लोहे के साथ नहीं बनता है। इसी करके देखिए पारे को लोहे के पात्रों में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि यह लोहे के साथ अमलगम नहीं बनाता। और यहाँ से एक सबसे ज़रूरी बात कि पारे को क्विक सिल्वर के नाम से भी जाना जाता है, और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि क्विक सिल्वर के नाम से किसे जाना जाता है, यानी क्विक सिल्वर किसका आप कह सकते हैं उपनाम है, या क्विक सिल्वर के नाम से किसे जाना जाता है। तो पारे का ही जो दूसरा नाम है वो क्विक सिल्वर भी कहा जाता है इसको। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, हमने पारे को डिस्कस किया है। आई होप कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो वो यहीं से बने, इससे बाहर कुछ नहीं आए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो में अगर आपको कोई भी कमी लगी हो किसी भी तरह का, तो आप अपना feedback हमें कमेंट कीजिए, जिससे कि हम आने वाले वीडियोस में इंप्रूवमेंट कर सकें। और अगर आप चाहते हैं किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनाना तो उसे भी कमेंट कीजिए। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।